नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चीनी का पुलाव। अब चीनी का नाम सुनते ही आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये मीठा होगा, पर ये बिल्कुल भी मीठा नहीं होता है और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया बासमती चावल, आप छोटे भी ले सकते हैं। इसे मैंने दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लिया। अब इसे हम दस मिनट तक भिगो के रख देंगे। तो ये जब तक भिग रहे हैं, मैंने गैस के ऊपर इस तरह से एक कढ़ाई रख दी है और इसमें मैं डाल रही हूँ करीब तीन से चार चम्मच जितना तेल। जैसे ही ये गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता डाल रही हूँ, इसी के साथ एक दालचीनी का टुकड़ा डाल रही हूँ और चार से पाँच साबुत काली मिर्ची, दो से तीन लौंग डाल रही हूँ और ये मैंने ली है दो चम्मच जितनी चीनी। तो देखिए ये चीनी को हम इसके अंदर डाल देंगे और डालने के बाद लगातार चलाते जाएँगे और चीनी को हमें सबसे पहले पिघलाना है। पर इस बात का ध्यान रखें कि आपको इसमें रुकना नहीं है, लगातार इसे चलाते जाएँ। तो ये जो खड़े मसाले इसके साथ चीनी को हमें अच्छे से, देखिए आप देख सकते हैं चीनी जो अच्छे से पिघल चुकी है। अब इसे हमें देखिए इस तरह से इसका कैरेमल करना है, इसका थोड़ा सा कलर डार्क करना है। जैसे जैसे चलाते जाएँगे चीनी का कलर जो है वो डार्क होता जाएगा। और देखिए इस तरह से अब इसमें झाग आ चुका है। तो ये जो झाग है इस तरह से आ जाए और इसका कलर ऐसा हो जाए तो अब इसके अंदर हम डालेंगे तीन कप पानी। तो जैसे ही आप पानी डालें ना तो थोड़ा सा ध्यान से डालिएगा, क्योंकि जो चीनी इतनी देर पकी है तो उसकी जो छींटे हैं वो उड़ते हैं। तो देखिए पानी डालने के बाद अच्छे से मैंने एक बार इसे मिला लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक डाल रही हूँ और दो कटी हुई हरी मिर्ची। नमक और मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक बार मिला लेंगे और ये पानी को हम उबालेंगे पहले। तो आप देख सकते हैं पानी में उबाल आ चुका है। तो एक बार इस तरह से मिला लेंगे और यहाँ पर दस मिनट तक मैंने इस चावलों को भिगो के रख दिया था। तो ये चावल डाल देंगे और डालने के बाद अब इसे हमें ढककर नहीं पकाना है, पहले हम इसका जो ये पानी है वो सूख जाए तब इसे हम ढककर पकाएँगे। तो इसे पाँच से छः मिनट तक ऐसे ही हम खुला ही पकाएँगे, बीच-बीच में चलाते जाएँगे और धनिया के पत्ते भी मैंने डाल दिए हैं। तो आप देख सकते हैं ये पकना शुरू हो चुका है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे इसे। और आप देख सकते हैं अब इसका जो पानी है वो सूख चुका है, हल्का रह जाए ना, देखिए इस तरह से हल्का, तो इसे हम ढककर धीमी आंच पर पकाएँगे तीन से चार मिनट तक। तो यहाँ पर तीन से चार मिनट हो चुके हैं और हमारा जो पुलाव है आप देख सकते हैं बनकर तैयार है। काफ़ी बढ़िया खुशबू आ रही है और आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एकदम मज़ेदार, खाने में कुछ अलग ही स्वाद। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर है और उसी के साथ एकदम खिले खिले हमारे चावल हैं। तो आप छोटे चावल भी इस्तेमाल कर सकते हो और बासमती भी, जैसे आपको पसंद हो इस तरह से खिले खिले ही बनेंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन बताइए कि आपको ये कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.